नमस्कार प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम सभी भारतीय दर्शन के विषय में पढ़ेंगे। भारतीय दर्शन के Sankhya Darshan Parichay के विषय पर आज हमारी परिचर्चा होगी, जिसके बारे में हम जानेंगे कि सांख्य दर्शन के मुख्य बिंदु क्या हैं, सांख्य दर्शन में कौन से ऐसे तत्व हैं जिनके द्वारा मुक्ति का मार्ग प्रशस्त होता है, या सांख्य दर्शन में ऐसे जिन तत्वों को बताया गया है वो तत्व कौन-कौन से हैं, उन तत्वों की प्रकृति कैसी है, उन तत्वों का स्वरूप क्या है, इसके विषय में आज हम सभी पढ़ेंगे। भारतीय दर्शन दो भागों में बटा हुआ है, एक नास्तिक दर्शन और दूसरा आस्तिक दर्शन। नास्तिक दर्शन में कुछ दर्शन के संप्रदाय आते हैं और आस्तिक दर्शन में कुछ दर्शन के संप्रदाय आते हैं। नास्तिक दर्शन कौन है, नास्तिक दर्शन का क्या स्वरूप है, उसके बारे में भी आज हम पढ़ेंगे, और आस्तिक दर्शन क्या है, उनका स्वरूप क्या है, उसके बारे में भी जानेंगे। नास्तिक दर्शन बताता है कि जो वेद को प्रमाण के रूप में नहीं मानते हैं उसे नास्तिक दर्शन की श्रेणी में रखा गया है। यानि वेदस्य प्रामाण्यम न स्वीकुर्वन्ति तानि नास्तिक दर्शनानि, अर्थात जो दर्शन वेद के प्रमाण को नहीं स्वीकार करते हैं, वेद को नहीं मानते हैं, उसे नास्तिक दर्शन की श्रेणी में रखा गया है। और इसी प्रकार से जो दूसरा संप्रदाय है वो है आस्तिक दर्शन का संप्रदाय, यानि वेदस्य प्रामाण्यम स्वीकुर्वन्ति तानि आस्तिक दर्शनानि, अर्थात वैसे दर्शन जो वेद के प्रमाण को स्वीकार करते हैं, वेद को प्रमाण के स्वरूप में मानते हैं, ऐसे दर्शनों को आस्तिक दर्शन की श्रेणी में रखा गया है। आस्तिक दर्शन ईश्वर को भी मानते हैं और वेद को भी मानते हैं। नास्तिक दर्शन में तीन दर्शन को गिना जाता है। इन तीनों में सबसे पहला है जैन दर्शन, जो जैन धर्म के सिद्धांतों पर आधारित है, जो जिसके प्रवर्तक महावीर थे।
दूसरा दर्शन है बौद्ध दर्शन, जो बुद्ध के उपदेशों पर आधारित है और इसके उपदेशक, इसके प्रवर्तक महात्मा बुद्ध थे। और तीसरा चार्वाक दर्शन है, इसे कई बार लोकायत दर्शन के नाम से भी जाना जाता है, बृहस्पति दर्शन के नाम से भी जाना जाता है। ये तीनों दर्शन वेद की सत्ता को नहीं मानते, वेद की प्रमाण को ये अंगीकार नहीं करते हैं, इसलिए इन तीन दर्शनों को नास्तिक दर्शनों की श्रेणी में रखा गया है। आस्तिक दर्शन छह है। आस्तिक दर्शने षड दर्शनानि सन्ति। ये छह दर्शन हैं, जिनमें पहला है सांख्य दर्शन। संख्या के आधार पर इस दर्शन को जाना जाता है, संख्या के आधार पर इस दर्शन की गणना की जाती है। संख्या शब्द के का अर्थ क्या है, इसको हम आगे पढ़ेंगे। उसके बाद दूसरा दर्शन आता है योग दर्शन। योग दर्शन के प्रवर्तक पतंजलि ऋषि हैं, जिन्होंने अपने योग सूत्र में बहुत सारे योग के सिद्धांतों को, योग के तत्वों को रखा है। और तीसरा है न्याय दर्शन। न्याय दर्शन जो कि गौतम के द्वारा उद्धरित जो सूत्र है उन सूत्रों पर आधारित है और न्याय दर्शन का मुख्य ग्रंथ न्याय सूत्र है। न्याय सूत्र के में सोलह पदार्थों की चर्चा है। सोलह पदार्थों के द्वारा किस प्रकार से निश्रेयस की प्राप्ति होती है, तत्वज्ञान की प्राप्ति होती है, ये बताया गया है। उसके बाद वैशेषिक दर्शन, जो कि कणाद प्रणीत दर्शन है, विशेष इसकी विशेषता है, इसलिए इसका नाम ही वैशेषिक दर्शन पड़ा है। ये दर्शन, ये सारे दर्शन ईश्वर की सत्ता को और वेद की सत्ता को मानते हैं। और अगला है मीमांसा दर्शन। मीमांसा दर्शन में जहाँ कर्मकांड के प्रयोग के बारे में, कर्मकांड के उद्देश्यों को बताया गया है, ये मीमांसा दर्शन है। और सबसे छठा दर्शन है वेदांत दर्शन। जो वेदांत दर्शन, इसे दर्शनों का सिरमौर भी कहा गया है, इन षड दर्शनों का सिरमौर भी कहा गया है। और वेदांत दर्शक के प्रवर्तक शंकराचार्य हुए थे और बाद में उनके कई और अनुरागी हुए, कई और उनके पथानुयायी हुए, जिन्होंने वेदांत दर्शन को आगे बढ़ाया। आइए अब हम सांख्य दर्शन के बारे में पढ़ते हैं, जो हमारा आज का मुख्य विषय है।
सांख्य दर्शन में सांख्य शब्द क्यों नाम पड़ा, इस पर आज हम चर्चा करना शुरू करते हैं। सांख्य शब्दार्थ क्या है, सांख्य के क्या अर्थ हैं, इसके बारे में बताया गया है सबसे पहले कि सम उपसर्गात पूर्वकात दर्शनार्थकात चक्षीय धातोः ल्युटि चाक्षीय ख्योंचादेशे सम्यक ख्यानम इति विग्रहात्मकः सांख्य शब्दः। अर्थात सांख्य शब्द की निष्पत्ति संस्कृत में किस प्रकार से हुई है, इसको यहाँ पर स्पष्ट किया गया है कि इसमें सम उपसर्ग लगे हुए हैं और इसमें चक्षीय धातु के लगने से ल्युटि प्रत्यय होने से यह सांख्य शब्द निष्पन्न हुआ है। सांख्य शब्द का एक और अर्थ है, वो है प्रकृति पुरुषयोः सम्यक ज्ञानम। अर्थात इसमें सांख्य में दो तत्वों की या पदार्थों की बात हुई है जो प्रकृति और पुरुष के रूप में है। तो इसलिए यहाँ बताया गया है कि प्रकृति और पुरुष इन दोनों का अच्छी तरीके से जहाँ जिस दर्शन में जिस विषय में ज्ञान हो उसे सांख्य दर्शन कहते हैं, उसे सांख्य शब्द से निरूपित किया गया है। प्रकृत्यादीनां चतुर्विंशति तत्व संख्यानां प्रतिपादनम। आगे बताया गया है कि प्रकृति आदि, प्रकृति आदि जो 24 तत्व हैं, इन तत्वों का जहां पर सम्यक रूप से अच्छे तरीके से प्रतिपादन हुआ है, जहां से इन 24 तत्वों को स्पष्ट रूप से बताया गया है, इन 24 तत्वों की क्या उपयोगिता है, इन 24 तत्वों के द्वारा किस प्रकार से मुक्ति का मार्ग प्रशस्त होता है, इन चीज़ों की जहां पर व्याख्या की जाती है वो सांख्य दर्शन है। फिर बताते हैं पंचविंशति तत्वात्मिका संख्या यत्र विविच्यते तदेव सांख्यम। 25 तत्वों की संख्या भी जहां पर विवेचित की जाती है वो भी सांख्य है। योग और सांख्य इन दोनों में बहुत ही समानता है। जहां सांख्य 24 तत्वों को मानता है, योग उसमें एक और तत्व को जोड़ करके 25 तत्व बताते हैं। तो यहाँ पर इसी प्रकार से विवेचन किया गया है कि 25 तत्वों की संख्या जिस शास्त्र में बताई गई हो वो सांख्य है। सांख्य शब्दार्थ के रूप में एक भगवान शंकर अर्थात शंकराचार्य जी कहते हैं कि इमे सत्व रजस तमांसि गुणाः मया दृष्टाः सह च तेभ्यो अन्यः तद्व्यापार साक्षीभूतो नित्यो गुण विलक्षण आत्मेति चिंतनम एष सांख्यः। वेदांत दर्शन के प्रवर्तक शंकराचार्य ने बताया है कि जहां पर सत्व, रज और तम इन तीन गुणों की चर्चा है, इन तीन गुणों के प्रकृति का, इन तीन गुणों के स्वरूपों का बहुत ही स्पष्ट रूप से, बहुत ही अच्छे तरीके से वर्णन किया गया है, विलक्षण रूप से वर्णन किया गया है, वही सांख्य है। इसी प्रकार से बताया गया है संख्या विचारणा। सांख्य में जो संख्या शब्द है वो विचारणा अर्थात विचार से उसे समझा जाना चाहिए। विचार के अर्थ में संख्या शब्द को लिया गया है, ऐसा विद्वत्वर मानते हैं। संख्यावान पंडितः, एक और इसकी निष्पत्ति आती है कि पंडित अर्थात ज्ञानी वो है जो संख्यावान है, अर्थात सांख्य शास्त्र को, सांख्य दर्शन को जानने वाला जो व्यक्ति है वही पंडित है, वही गुणी है, वही विद्वान है। और एक और चर्चा आती है, अतः पंचविंशति संख्य तत्वानां प्रतिपादनात् अस्य दर्शनस्य सांख्यम इति अभिधानम। अतः इस प्रकार से 25 संख्यक तत्वों के प्रतिपादन से इस दर्शन का नाम सांख्य रखा गया है। आइए प्रिय छात्रों, प्रिय शिक्षार्थियों, आज हम जानने का प्रयास करते हैं कि सांख्य दर्शन के कुछ आचार्यों के बारे में। कौन-कौन से ऐसे आचार्य हुए जिन्होंने सांख्य दर्शन को प्रवर्तित किया, सांख्य दर्शन को आगे बढ़ाया और आज जो हमें दिखता है, आज जो हम सांख्य दर्शन को पढ़ते हैं, उसका स्वरूप किस प्रकार से किन महर्षियों के द्वारा, किन विद्वानों के द्वारा हमारे समक्ष आया है। सांख्य दर्शनस्य आद्य प्रवर्तकः महर्षि कपिलः। महर्षि कपिल मुनि हुए जिन्होंने सांख्य दर्शन का सबसे पहले प्रवर्तन किया। महर्षि कपिल के द्वारा जो सांख्य सूत्र लिखे गए, उन सांख्य सूत्र के द्वारा ही हमें यह ज्ञात होता है, यह पता लगता है कि महर्षि कपिल सांख्य दर्शन के आदि प्रवर्तक हैं। इससे पूर्व में सांख्य दर्शन के विषय में कोई ऐसी जानकारी समुपलब्ध नहीं है, इसलिए महर्षि कपिल को सांख्य दर्शन का आदि प्रवर्तक के रूप में जाना जाता है। कपिलेन सांख्य सूत्रम प्रणीतम, और कपिल मुनि के द्वारा सांख्य सूत्र की रचना की गई और उन्हीं सांख्य सूत्रों की रचना के आधार पर सांख्य दर्शन का इतना बड़ा ज्ञान समुद्र हमारे समक्ष आज दिखाई दे रहा है। कपिलः आसुरये आसुरिः पंचशिखाय सांख्य सूत्रम उपदिदेश। अब ये सांख्य सूत्र या सांख्य दर्शन के तत्व किस प्रकार से हमारे समक्ष आए, इसको बताए, बताते हैं कि कपिलः आसुरये, अर्थात कपिल मुनि ने आसुरी जो उनके शिष्य थे उनको सांख्य के सूत्रों को बताया। आसुरी ने अपने पंचशिखाय जो सूत्र थे उनको बताया। फिर पंचशिख से जो है प्रमाण ग्रंथ के रूप में ईश्वर कृष्ण ने उन सभी पूर्व दर्शनाचार्यों को ध्यान में रखते हुए, उनके सूत्रों को ध्यान में रखते हुए ईश्वर कृष्ण प्रणीताः सांख्य कारिकाः, अर्थात सांख्य कारिका की रचना प्रमाण ग्रंथ के रूप में ईश्वर कृष्ण के द्वारा रचित सांख्य कारिका के रूप में ही दिखाई दे रही है। ये सांख्य कारिका ही आज हमारे समक्ष एक सांख्य दर्शन का एक प्रमाणभूत ग्रंथ है जो हमें हर तरह से दिखाई देता है। बाकी जो सांख्य सूत्र के ग्रंथ हैं, जो सांख्य सूत्र कपिल के द्वारा रचे गए थे, वो आज हमारे समक्ष प्राप्त नहीं है। सांख्य कारिकायाम सप्तति ही कारिका सन्ति। ये सांख्य कारिका नाम के का जो ग्रंथ है, इस ग्रंथ में सत्तर कारिकाएं हैं और इन सत्तर कारिकाओं के द्वारा किस प्रकार से प्रकृति और प्रकृति से किस प्रकार से विकृति, विकृति से किस प्रकार से ईश्वर के प्रति हम जाते हैं, मुक्ति के प्रति हम जाते हैं, इन सभी चीज़ों की चर्चा इस सांख्य कारिका में बहुत ही स्पष्ट रूप से की गई है। सांख्य कारिकायाः प्रसिद्धा टीका वाचस्पति मिश्र कृत सांख्य तत्व कौमुदी वर्तते। वाचस्पति मिश्र नाम के ऐसे विद्वान हुए जिन्होंने सांख्य कारिका की प्रसिद्ध टीका की रचना की और उस टीका का नाम सांख्य तत्व कौमुदी रखा गया। और सांख्य तत्व कौमुदी ने सांख्य कारिका के विषयों को और भी स्पष्ट किया और भी हमारे सामने उसे स्पष्ट रूप से रखा और उनके जो कठिन विषय थे उन कठिन विषयों को सामान्य रूप से हमारे समक्ष देखा गया। धन्यवादः।